OnePlus 13, एक ऐसा स्मार्टफोन जिसका वेट आप में से काफी सारे लोग कर रहे होंगे OnePlus 13 के बारे में प्रोपर चीज़े सामने आ चुके हैं इसके कैमरा अज भी, इसकी डिस्प्लेइ भी, बैटरी वगर भी काफी सारी चीज़े ऐसी हैं जो आप सामने आ चुके हैं आज किस वीडियो में, हेलो दोस्तो, मेरा नामेर होईत और स्वाक आताब सभी का एको लेटेस टेक वीडियो में दोस्तो, फाइनली प्रोसेसर वगर है, सब कंफर्म हो चुका है, क्योंकि स्नेप डैगन 8 इलाइट फाइनली लोँच हो चुका है और अब यह भी कंफर्म हो चुका है कि वन प्लस 13 के अंदर आपको स्नेप डैगन 8 इलाइट प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा, यह 8 जैं 3 से अब गिरेड़ वाला प्रोसेसर है, एकदम लेटेस्ट वाला है, यह जो प्रोसेसर है, यह आपको दिया ही जाएगा, और चीज़े आपको सेम ही मिलेंगे इंडिया में भी कुछ एक दो चेंज हो सकता है, नहीं तो जातर चीज़े सेम ही आती है, तो टेंसन वाली बात नहीं है, पोसेसर भी यही मिलने वाला डिस्पिले वगर सब यही मिलेगी, तो इतना बड़ा कोई शू नहीं है, मान कि प्रोपर सब चीजे बता दूँआ कितना डिजाइन है किया सब कुछ फाइनल मिल जाएगा लोंच से पहले तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब या आप से कर लेना अब बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में तो अभी आपने स्क्रीन पे वीडियो देख रहे हैं यहां आपको लुक प्रोपर पता चल रहा इसकंदर पंचल डिस्पटल आपको मिल जाएगी साथ में इसमें जो चेंज्ज रहा गया डिस्पले दी गई है जैंदो दिस्प्लेट है फ्लेट थो है लेकिन हलका सा करव है अब बोलोगे यह कैसे तो मेरे पास वीव का वाई 19 था अ तरीन कान आपको इस बार दिस्प्ले मिलने यहां पर फ्लैट डिस्प्ले कम दे रही है इसका अंदर फिनिशिंग आपको टेक्सचर फिनिशिंग दी जाएगी बैक साइड में और इसके सब्सक्राइब है दोनों फ्लैट आपको देहने के लिए मेटल के तो काफी डिजाइन मुझे काफी अच्छा लगा बाकी जो बैक कैमरा है उसको जो मोडूल है आप बोल सकते हैं सेम पॉंट प्लस की तरह रखा गया सरकल वाला एक दम और हैसल ब्लेड की ब्रेंडिंग आपको देहने के लि देखने के लिए मिल जाएगी और इसकंदर आपको मिलने वाला है एक सो बीस रट्स का रिफ्रेश रेट और शहाजार नीट्स की बीग बैटनेस्ट डिस्प्ले काफी बैटर है और अगर बात करते हैं इसके प्रोसेसर की तो वह मैंना आपको स्टार्टिंग में बताया थ क्याकर का स्टार्ट इट ऐलाइसी आपको देखने करने मिल जाएगा और इसको एक बात सामने निकल करेंगे है कि इसका जो एंटित स्कॉर होगा वह आईफोन बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में तो बात करें लेकिन ग्लोबली या फिर हम बात करें इंडिया की वहां पर इसको ओक्सिजन ओएस 15 बेस्ट एंडूइट 14 पर माफ की जगा 15 पर लॉंच किया जाएगा क्योंकि चाइना के अंदर कलर ओएस पर ही काम करते हैं अभी वह वनप्लस के स्मार्टफोन लेकिन बागी जगा पर सब ओक्सिजन ओएस पर सिफ्ट कर दिया गया है वनप्लस के लाइट या 808 सेंसर आपको देखने के लिए मिल जाएगा सेकेंडरी कैमरा 50 मेगा पिक्सल के टैली फोटो लैंस है जो कि 3x के ऑप्टिकल जूम के साथ में आता है इसकंदर आपको सोनी का लाइट या 600 सेंसर देखने के लिए मिल जाएगा यह भी विद ओएस ही आता है थ लेकिन फ्रेंट कामरा के बारे में लीक्स कुछ आ रहे हैं कि 32 में पिक्सल मिल सकता है फाइनल यह लीक्स आ रहे हैं से तो वह मैं आपको बता रहा हूं सिर्फ और बात करें इसके रैम और इंटलन स्टोरेज की तो इसके अंदर आपको अप्टू 24GB तक की रैम मिलेगी ज आईपी रेटिंग का बताया ज़रा या तो आईपी 68 होगी है 69 होगी वह कंफर्म नहीं है तोड़ा सा लीक में यह है कि 68 या 69 में से कोई एक आईपी रेटिंग इसमें हो सकती है तो फाइनली यह सब इसके स्पैक्स थे जो मैंने आपको बताए है और जब एक बाट चाइन सब्सक्राइब तो मुझे कमैंट करके बताओ जो मैंने आपको सब्सक्राइब बोटा मिलूंगा आपलों को से एज या